नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्रा। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे, यदि प्रेम विवाह में दो राशियां हैं, एक राशि यदि तुला राशि है और दूसरी यदि वृश्चिक राशि है, तो उनका जो प्रेम विवाह का वैवाहिक सहजीवन होगा वो किस प्रकार का होगा, इनके चाहत क्या होगी, उनकी मांगे क्या होंगी, उनकी एक्सपेक्टेशन क्या होंगी, उनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व होगा वो किस प्रकार का होगा, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का प्रेम विवाह का वैवाहिक सहजीवन किस प्रकार का होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे तुला और वृश्चिक राशि के बारे में। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे तुला राशि के बारे में। तो तुला राशि के बारे में अगर देखा जाए तो काल पुरुष की कुंडली में सप्तम स्थान में या फिर सातवें स्थान में आने वाली राशि है, पुरुष राशि है। इस राशि का जो स्वामी है वो शुक्र है। इस राशि का जो तत्व है वो वायु तत्व है और ये जो राशि है वो चर राशि है। अब तुला राशि के जो बोध चिन्ह है वो आपने देखा होगा कि वो तराजू है, मतलब बैलेंस है। ये जो राशि है वो पूरी तरह से बैलेंस है, मतलब अपने जो इमोशंस है वो इमोशन से राशि काफ़ी तरीके से अच्छी तरीके से बैलेंस कर सकती है। पहले इंपॉर्टेंट बात, इनको खुद के जो लिमिटेशंस है वो पता होते हैं, मतलब किसी भी प्रकार के उनको इनके जो फिजिकल लिमिटेशन, इनके जो मेंटल लिमिटेशन या फिर इनको जो साइकोलॉजिकल या फिर इंटेलेक्चुअल जो इमोशनल जो लिमिटेशन है उनके बारे में इनको काफ़ी अच्छे तरीके से पता रहता है और अपनी एक स्टेटस लेके चलने वाली ये राशि है। इनका जो रहन सहन है वो भी अगर देखा जाए तो काफ़ी नीट एंड क्लीन होता है। हालांकि थोड़ा सा आधुनिक रहन सहन भी इनमें देखा जा सकता है, लेकिन जो फैशन जो होती है वो काफ़ी अच्छे तरीके से कैरी कर सक, कर, करते हैं और डार्क फैशन में वो ज़्यादा बिलीव नहीं करते, काफ़ी सोबर फैशन होती है। दूसरी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात, इनकी जो बोलना होता है, इनकी जो वाणी होती है वो भी काफ़ी अच्छी तरीके से देखी जा सकती है, मतलब कहाँ पर बोलना है, किस तरह से बोलना है, कहाँ पर रुकना है। उसी प्रकार सामने वाले व्यक्ति को काफ़ी अच्छे तरीके से रिस्पेक्ट देते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि सामने वाले को अगर यदि ज्ञान कम है या फिर फाइनेंशियली वो थोड़ा कम है तो उसके साथ थोड़ा रूडली बिहेव करे, बिल्कुल नहीं। और कभी भी ये नहीं जताते कि मैं कुछ हूँ। तो ये बातें इनमें बहुत अच्छी तरीके से देखी जा देखी जा सकती है और सामने वाले व्यक्ति को काफ़ी अच्छे तरीके से रिस्पेक्ट देते हैं। तो उनका जो पूरा पूरा जो रखरखाव है वो और इनकी जो वाणी होती है, इनके जो बोलने की जो एक ट्रिक होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। इस वजह से ये जो व्यक्ति होते हैं वो काफ़ी अच्छे देखे जा सकते हैं। मैग्नेटिक इनका जो व्यक्तित्व है वो देखा जा सकता है। लोगों के बीच इनकी जो इमेज होती है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। इंटेलेक्ट लेवल भी इनके काफ़ी अच्छे देखी जा सकती है, मतलब ग्रास्पिंग, आकलन शक्ति, ग्रहण शक्ति भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। किसी भी विषय पर यदि निर्णय लेना है तो काफ़ी इन डेप्थ यह सोचती है। तो इसी प्रकार का इनका जो संपूर्ण जो व्यक्तित्व होता है वो देखा जा सकता है। उसी प्रकार अगर करियर के मामले में भी अगर देखा जाए तो करियर कहाँ पर करना है, किस तरह से करना है, इसके बारे में इनकी जो मालूमात होती है वो काफ़ी अच्छे तरीके से देखी जा सकती है। काफ़ी अर्ली एज में ही करियर के बारे में ये जो व्यक्ति होते हैं वो सोचते हैं और करियर के करियर में काफ़ी अच्छे तरीके से सेटल भी होते हुए देखे जा सकते हैं। गोल ओरिएंटेशन इनका काफ़ी अच्छा होता है, हार्ड वर्किंग नेचर इनमें काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। उसी प्रकार महत्वाकांक्षा और करेज, ये जो सभी गुण जो कि करियर के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, ये जो सभी गुण है इस राशि में बहुत ही अच्छे तरीके से देखे जा सकते हैं। हालांकि ये जो राशि है थोड़ा सा लाइफ लेविश लाइफस्टाइल जीने में थोड़ा सा बिलीव करती है, लेकिन उस प्रकार के जो इनकम है वो भी उनकी रहती है और उस प्रकार का जो जीवन है वो भी इनमें देखा जा सकता है और पॉजिटिव एटीट्यूड इनमें जीवन के प्रति काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। तो ये जो सभी बातें हैं वो इस राशि में बहुत ही अच्छी देखी जा सकती है। अब हम चर्चा करेंगे वृश्चिक राशि के बारे में। वृश्चिक राशि के बारे में अगर देखा जाए तो काल पुरुष की कुंडली में आठ अष्टम स्थान में या फिर आठवें स्थान में यह आने वाली राशि है, स्त्री राशि है। इस राशि का जो स्वामी है वह मंगल है। इस राशि का जो तत्व है वो जल तत्व है और ये जो राशि है स्थिर राशि है। सबसे पहले और महत्वपूर्ण बात, ये जो राशि है थोड़ी सी सीक्रेटिव है, मन की जो बात है वो जल्दी से ओपन अप नहीं करती और इनके जीवन के प्रति अपने कुछ मायने होते हैं कि किस प्रकार से जीवन को जीना है। किसी और ने कहा इस प्रकार से उस पर विश्वास नहीं रखेंगे, खुद से ही किसी भी चीज़ का अनुभव करते हैं उसके बाद ही विश्वास रखते हैं। अपने मन की बात जल्दी से किसी के पास ओपन अप नहीं करते। हालांकि ओपन अप होते हैं लेकिन विश्वास होने के बाद। और सबसे पहले इनका जो सौंदर्य होता है वो काफ़ी अच्छे तरीके से देखा जा सकता है। कर्क, वृश्चिक, मीन, ये जो तीन राशि हैं, इन तीन राशियों का जो सौंदर्य होता है या फिर इनकी जो पूरा जो व्यक्तित्व होता है वो काफ़ी अच्छे तरीके से देखा जा सकता है। और फैशन के मामले में भी थोड़ा सा डार्क फैशन करना इन्हें पसंद आता है, लेकिन जो फैशन होता है वो काफ़ी अच्छे तरीके से कैरी कर सकते हैं। तो ये बात इनमें देखी जा सकती है। वाणी के बारे में अगर देखा जाए तो थोड़ा सा तीखी वाणी इनमें देखी जा सकती है। हालांकि वाणी में ये ज़्यादा बोलने बोलते नहीं, थोड़े से मितभाषी होते हैं, ज़्यादा बोलते नहीं, जितना बता जितना बोला जाए उतना ही वो बोलते हैं, लेकिन जो वाणी होती है वो कभी कभी तीखी हो सकती है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, ये जो व्यक्ति होते हैं वो सामने वाले व्यक्ति को जज करते रहते हैं, मतलब सामने वाला व्यक्ति ट्रस्टवर्दी है भी या नहीं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, थोड़ा सा इनका जो नेचर होता है वो एक्सट्रीम होता है। किसी भी चीज़ों पर, मतलब किसी व्यक्ति के बारे में भी इनके जो आ, वो इनकी जो बातें होती है वो थोड़े से एक्सट्रीम लेवल पर इस प्रकार से होती है कि किसी व्यक्ति के ऊपर ये अगर विश्वास रखे तो उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार होते हैं। अगर विश्वास नहीं है तो पूरी ज़िंदगी भर उस व्यक्ति पर विश्वास नहीं रखेंगे। मतलब किसी अन्य व्यक्ति, उनके व्यक्तियों ने अगर उनको कहा किसी भी व्यक्ति के बारे में तो विश्वास नहीं करेंगे जब तक जब तक इनको विश्वास नहीं आ जाए। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, विश्वास रखने के इनके खुद के मायने होते हैं, खुद के मापदंड होते हैं, उसी के आधार पर ये जो व्यक्ति है विश्वास रखते हैं। तीसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, यदि आपसे कोई गलती होती है तो ये जो राशि है वो आपको पहली बार कभी नहीं बताएंगे। हालांकि बाकी की जो राशि है पहली बार ही आपको टोकेगी, लेकिन ये जो राशि है वैसा बिल्कुल नहीं करेगी। इनके खुद के ऐसे मापदंड, जैसे मैंने शुरुआत में कहा कि एक लिमिट होते हैं, एक लिमिट तक वो आपको सहन करेंगे।
और उस लिमिट के बाहर अगर बात जाती है तो वो जो भी आपने शुरुआत से इनके बारे में जो भी गलतियां की, की है पूरी तरह से उगल देगी। उसके बाद आपके पैरों तले की ज़मीन खिसक जाएगी। तो ये सभी जो बातें हैं इस राशि में देखी जा सकती है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होते हैं और इनका जो इमोशनल नेचर होता है वो थोड़ा पॉजिटिवनेस में भी देखा जा सकता है। मतलब यदि इन्होंने आपके ऊपर विश्वास रख दिया तो फिर आपको क्या करना है, आपकी जो पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये जो राशि अपने कंधे पे ले लेगी, लेकिन उसके बाद आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, इसका जो शेड्यूल है पूरा वो आपके सामने रख देगी। तो उनका जो प्रेम होता है या फिर उनका जो विश्वास होता है वो उसी प्रकार का देखा जा सकता है। दूसरी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात, जो भी आप हो, मतलब जैसे भी हो, जो भी आपका चरित्र है, मतलब अच्छे हो बुरे हो, जो भी बात है वो आ, इनके सामने होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि आपने कुछ इमिटेट किया, आपने कुछ एक्टिंग की और इनके बहुत करीब गए और उसके बाद पता चला कि आप वैसे नहीं हो, तो फिर ये जो राशि है पूरी तरह से आपसे दूर हो जाएगी। तो ये बात खास करके इस राशि में देखी जा सकती है। करियर के मामले में ये जो राशि है वो काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ सकती है। इस राशि में जो हार्ड वर्किंग कैपेसिटी होती है वो काफ़ी अच्छे तरीके से देखी जा सकती है। गोल ओरिएंटेशन काफ़ी अच्छा होता है और जो भी हमने बात तुला राशि के बारे में कही, ये बातें इनमें काफ़ी अच्छे तरीके से देखी जा सकती है। लेकिन ये जो राशि है कितनी ज़्यादा मेहनत कर रही है, कितनी ज़्यादा आगे बढ़ रही है, जो भी बातें इनके जीवन की जो भी दुख भरी भी जो बातें हैं वो किसी के साथ जल्दी से शेयर नहीं करते। मतलब फर्स्ट ओकेजन में जैसे भी आपको ये राशि लगती है वैसे वो असल में नहीं होती। सामने वालों के व्यक्ति जिस प्रकार से है उसी तरह से उसे डील करती है। लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो करियर भी जो राशि है वो काफ़ी आगे बढ़ सकती है। अगर इस राशि को अच्छी तरह से आप समझ लो तो आपके रिलेशनशिप में भी ये जो राशि है वो काफ़ी अच्छी हो सकती है। लेकिन आपका जो फर्स्ट इंप्रेशन है वो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि तुला राशि और ये जो वृश्चिक राशि है वो परस्पर यदि प्रेम विवाह में होगी तो उनका जो वैवाहिक जीवन होगा वो किस प्रकार का होगा। पहले सबसे महत्वपूर्ण बात, तो जो तुला राशि है वो थोड़ी सामाजिक है, सोशल है और तुला राशि के मामले में भिन्न लिंग व्यक्ति के प्रति इनका जो आकर्षण होता है वो थोड़ा सा बचपन से ही होता है। लेकिन इनकी जो वाणी होती है काफ़ी अच्छी, काफ़ी ज़्यादा सोशल भी देखे जा सकते हैं। अब ये जो बात है वो वृश्चिक राशि में देखी नहीं जाती। वृश्चिक राशि थोड़े से इंट्रोवर्ट है, खुद के बारे में मतलब अंदर ही अंदर ज़्यादा सोच विचार करने वाली है, जल्दी से मिक्सअप नहीं होते। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अपने सामने वाले व्यक्ति के बारे में सब कुछ सुन के लेगी लेकिन अपनी बात ज़्यादा किसी के नहीं कहेगी। इसलिए ये जो व्यक्ति है काफ़ी ज़्यादा सोशल होने के बावजूद थोड़े से आ, मतलब लोगों से थोड़े से अलग से रहते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जो तुला राशि के जो व्यक्ति होते हैं उनकी जो वाणी होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। अब ये जो बात है वो वृश्चिक राशि में देखी नहीं जाती। और दोनों बात रा, राशियों में एक जो बात है वो कॉमन होती है लेकिन वो थोड़े से नेगेटिव होती है। जैसे कि तुला राशि में थोड़ा सा ईगो पाया जाता है और ये जो वृश्चिक राशि है उसमें ईगो ज़्यादा देखा जा सकता है। अब ये जो ईगो है दोनों को दोनों के जो ईगो है वो क्लैश हो सकते हैं। हालांकि जो तुला राशि के जो व्यक्ति है उनका जो ईगो होता है वो ईगो के बारे में थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं, थोड़ा सटल रूप में होता है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि वृश्चिक राशि के जो व्यक्ति है वो थोड़े से एक्सट्रीम होते हैं, एक बार ना तो ना, एक बार हाँ तो हाँ। तो इसी वजह से कई दफ़ा रिलेशनशिप के मामले में वृश्चिक राशि की जो व्यक्ति होते हैं उनको प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन थोड़ा फेस करना पड़ सकता है, क्योंकि उनकी जो वाणी होती है वो भी तीखी होती है और कई दफ़ा ये जो व्यक्ति होते हैं काफ़ी एक्सट्रीम लेवल पर काम करते हैं। तो इन चीज़ों पर थोड़ा ध्यान रखना आवश्यक है। उसी प्रकार विवाह के बाद जो बात आती है वो होता है लैंगिक सुख। तो लैंगिक सुख के बारे में अगर देखा जाए तो जो तुला राशि है, जैसे मैंने कहा कि इनको आकर्षण तो होता है, इनका लैंगिक सुख जो होता है वो इसमें भी इनके जो अपील होती है वह ज़्यादा देखी जा सकती है, लेकिन उससे भी ज़्यादा वृश्चिक राशि में देखी जा सकते हैं। हालांकि वृश्चिक राशि की जो व्यक्ति होते हैं वो लैंगिक सुख के बारे में, इस विषय के बारे में ज़्यादा बोलेंगे नहीं, वैसे भी देखा जाए वो थोड़े मितभाषी होते हैं, लेकिन उस एक्टिविटी में इनकी जो अपील होती है वो काफ़ी ज़्यादा देखी जा सकती है। तो इस वजह से लैंगिक सुख के बारे में अगर देखा जाए तो जो तुला राशि है या फिर जो वृश्चिक राशि है उनके बारे में किसी भी प्रकार के बड़े प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन नहीं आएंगे। यदि तुला राशि का जो चित्रा नक्षत्र है और तुला राशि का चित्रा नक्षत्र और विशाखा नक्षत्र और वृश्चिक राशि का विशाखा या फिर ज्येष्ठा नक्षत्र, यह अगर नक्षत्र होंगे तो फिर थोड़े प्रॉब्लम, क्योंकि ये जो जो भी नक्षत्र मैंने गिनवाए वो थोड़े से जल्दी से मतलब उनको गुस्सा थोड़ा जल्दी आता है, उनके इमोशंस होते हैं वो थोड़े से ज़्यादा हो सकते हैं। और ज्येष्ठा नक्षत्र के बारे में देखा जाए तो वृश्चिक राशि के बारे में जो भी आप सुनते हो, जो भी नेगेटिव बातें सुनते हो, वो थोड़ी ज़्यादा ज्येष्ठा नक्षत्र में वो देखी जा सकती है। लेकिन करियर के मामले में ये जो राशि है वो बहुत आगे बढ़ते हैं और ये जो नक्षत्र है खास करके ज्येष्ठा नक्षत्र, वो किसी से भी कभी नहीं डरता, काफ़ी आगे जाने वाला नक्षत्र है। मतलब ज्येष्ठा नक्षत्र के जो व्यक्ति चाहे किसी भी क्षेत्र में अगर हो, कित, कितने भी कम फाइनेंशियल स्टेटस में हो, वो अपने बलबूते पर आगे बढ़ सकते हैं। ये बात इनमें खासी देखी जा सकती है। लेकिन ये जो बातें होती है दोनों राशि के लिए थोड़ी सी महत्वपूर्ण कही जा सकती है। अगर इसके बावजूद कोई प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आपके वैवाहिक जीवन में आते हैं तो फिर आपकी जो कुंडली है वह देखनी ज़्यादा आवश्यक होती है, क्योंकि ये जो राशियाँ है वह सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा के ऊपर आधारित होती है। हर एक कुंडली में चंद्रमा के अतिरिक्त बाकी ग्यारह ग्रह भी होते हैं और वो अपने अपने तरीके से कुंडली पर असर करते हैं। वो कौन से है, किस प्रकार के हैं, वो आपकी जो कुंडली है वो देखकर जाना जा सकता है। तो दोस्तों ये था प्रेम विवाह में यदि तुला और वृश्चिक राशि होंगे तो उनका जो प्रेम विवाह का वैवाहिक सहजीवन होगा वो किस प्रकार का होगा, इस विषय पर चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।